आज के वीडियो में हम बात करेंगे Robert Browning की पोएम Porphirya's Lover की। Robert Browning विक्टोरियन एज के एक बहुत ही पॉपुलर राइटर थे और ये ड्रामेटिक मोनोलॉग लिखना काफ़ी पसंद करते थे। Porphirya's Lover भी एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। ये ओरिजिनली 1836 में एक मैगजीन में पब्लिश हुई थी। उस समय इसका जो टाइटल था, इस पोएम का जो टाइटल था वो सिर्फ Porphirya था और जिस मैगजीन में ये पब्लिश हुई थी उसका नाम था मंथली रेपोसिटरी। उस समय 1836 में इस पोएम का नाम सिर्फ Porphirya था और ये रिपब्लिश हुई थी 1842 में एक बुक में जिसका नाम था ड्रामेटिक लिरिक। की राइमिंग स्कीम है A B A B B और ये आयम्बिक टेट्रामीटर में लिखी गई है। 1863 में Browning ने इस पोएम का टाइटल चेंज कर दिया था। इस पोएम का टाइटल Porphirya से Porphirya's Lover हो गया था। Porphirya's Lover, Porphirya के बारे में एक स्टोरी है। इस ये एक पोएम है। पोएम में हमें एक स्टोरी मिलती है। Porphirya नाम की एक लेडी है जिसका एक मैड लवर है। जो मेन प्रोटैगनिस्ट है वो Porphirya है, उसका नाम हम हम सबके सामने है Porphirya. लेकिन जो उसका लवर है उसका कोई नाम हमारे पास नहीं है। इस पोएम में उसका कोई नाम नहीं बताया गया है। एक अननेम स्पीकर इस पोएम को नैरेट कर रहा है। तो चलिए हम पोएम शुरू करते हैं। The rain set early in tonight, the sullen wind was soon awake. It tore the elm's top down for spite and did its worst to vex the lake. ये जो स्टार्टिंग की फोर लाइंस है इसमें पोएट ने हमें सिर्फ वेदर के बारे में बताया, उस टाइम पे वेदर कैसा था। टुनाइट शाम का समय था और बहुत तेज बारिश हो रही थी। The sullen wind was soon awake और बहुत जोर जोर से हवाएं भी चलने लगी। इस लाइन में फिगर्स ऑफ स्पीच आप देख लीजिए, इसमें पर्सोनिफिकेशन है, यहाँ पे विंड को पर्सोनिफाई किया गया है और इसमें एलिट्रेशन का यूज हुआ है, डब्ल्यू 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 रिपीट हो रहा है। और जो इतनी तेज हवाएं चल रही थी उन्होंने जो ट्री होते हैं उनको भी उखाड़ दिया था, उनको भी तोड़ दिया था। And did its worst to vex the lake. और जो लेक वहां पर थी उनको भी ये जो विंड आ रही थी, स्ट्रोम आ रहा था, इसको बर्बाद कर दिया। तो इन चार लाइंस में हमें वेदर के बारे में अच्छी तरीके से पता चल गया वेदर कैसा हैगा, बहुत जोर जोर से बारिश हो रही है, हवा चल रही है, तूफान आ रहा है। I listened with heart fit to break when gilded in Porphyria street. अब यहाँ पे हमें पता चलता है हमारे अननेम स्पीकर के बारे में। अब वो पूरी स्टोरी को नरेट कर रहा है। ये पोएम जो है हमारी पास्ट में जा रही है, ऐसा लग रहा है जैसे कोई स्टोरी बता रहा।
जो पोएट है वो बहुत नर्वस है, अपने हार्ट से थोड़ा घबराया हुआ है। तभी क्या होता है, Porphirya अंदर आती है। यहाँ पे जो स्पीकर है वो एक कॉटेज में है, ठीक, स्पीकर जो है कॉटेज में बैठा हुआ है। तो Porphirya गिल्डेड मतलब चल के आना, तो Porphirya जो है सीधी चल के अंदर आती है। She shut the cold out and the storm and kneeled and made the cheerless grate. तब Porphirya क्या करती है, जब वो दरवाज़ा खोल के अंदर आती है, तब जब वो अंदर आ जाती है वो दरवाजे को बंद करती है, जिससे तूफान और ठंडी हवाएं और बारिश वो सब बाहर रह जाता है। नील्ड मतलब घुटनों के बल बैठ जाना, वो आकर के घुटनों के बल बैठ जाती है, चीयरलेस ग्रेट, और आग जलाती है। Blaze up and all the cottage warm, तो जब आग जल जाती है जो उनका कॉटेज होता है उसमें गर्माहट आ जाती है। Which done she rose and from her from, तो इतना करने के बाद यहाँ पे हमने देखा था वो घुटनों के बल बैठ जाती है और आग जलाती है। जब आग जल जाती है पूरा कॉटेज वार्म हो जाता है, वो वापस से खड़ी हो जाती है। Withdrew and dripping cloak and shawl and laid her solid gloves by, untie her hat and let the damp her hair fall. तब वो क्या करती है, आग जलाने के बाद जब वो उठ जाती है तब अपन उसके कपड़ों से पानी टपक रहा है, तब वो अपना क्लोक, एक बड़ा सा ओवरकोट होता है उसको क्लोक कहते हैं, अपना क्लोक वो उतारती है, अपना शॉल वो उतारती है। उसके बाद उसके ग्लव्स जो हैं वो बिल्कुल पानी से भीग जाते हैं, उनको उतारती है। उसके बाद वो अपना हैट उतारती है, उसने सर पे हैट पहना हुआ है वो उसको भी उतारती है, सब कुछ पानी में भीग गया है। और उसके बाद वो अपने गीले बालों को झटकती है। And last she sat down by my side and called me when no voice replied. और इतना करने के बाद जो अननेम स्पीकर है और वही उसका लवर है, वो उसके पास जाकर बैठ जाती है, उसको कुछ कहती है लेकिन स्पीकर की तरफ से उसे कोई रिप्लाई नहीं दिया जाता। She put my arm about her waist and made her smooth white shoulder bare and all her yellow hair displaced and stooping made my cheek lie there. तब Porphirya क्या करती है, वो अपने लवर के हाथ को अपनी वेस्ट पर रखती है और अपने शोल्डर को जो कि बहुत स्मूथ है उसको अनकवर करती है। उसके बाद वो अपने येलो हेयर्स को थोड़ा खोल लेती है और क्या करती है, वो अपने अनकवर शोल्डर पर अपने जो लवर है उसकी चीक को रखती है और जो उसकी येलो हेयर हैं वो उसको उन दोनों के ऊपर बिखेर देती है। दोनों को, Porphirya और उसका lover. Murmuring how she loved me. यहाँ पे पहले आप फिगर्स ऑफ स्पीच देख लीजिए, यहाँ पे ओनोमोटोपिया का यूज हुआ है, मर्मरिंग साउंड आया हुआ है और एलिट्रेशन का भी यूज हुआ है। तब वो धीरे से कुछ कहती है स्पीकर के, यानी कि जो उसका लवर है उसके कानों में क्या कहती है कि वो उससे प्यार करती है। Too weak for all her heart's endeavour to set its struggling passion free from pride and veneer ties dissever.
लेकिन Porphirya का जो लव था अपने लवर के लिए वो एक कमज़ोर लव था। क्यों? क्योंकि Porphirya उसको ये बात अकेले में बोल रही है that she loves हर। तो ये उनका स्ट्रगल है to set its struggle passion free. देखिए यहाँ पे एक लाइन और आती है, मैं इसको यहाँ तक पढ़ती हूँ फिर आपको एक्सप्लेन करती हूँ। And give herself to me forever, but passion sometimes would prevail, nor could to night's gay feast retrain. यहाँ पे गे फीस्ट एक वर्ड आया है जिसका नाम होता है एक आलीशान दावत या एक बहुत बड़ी पार्टी, जिसको छोड़ करके Porphirya ऐसे तूफान में अपने लवर के पास आई थी। ठीक है, तो यहाँ पे हमें ये भी पता चलता है कि शायद ऐसा है कि Porphirya रिच है और उसका लवर इतना ज़्यादा रिच नहीं है, इसलिए भी यहाँ पे Porphirya के लव को कमज़ोर कहा गया है। For pride and veneer ties dissever, जो Porphirya का प्राइड है शायद उनको अलाउ ना करे, उनके इस लव को अलाउ ना करे। And give herself to me forever, और Porphirya आज अपने लवर को खुद को सौंप रही है, लेकिन शायद फ्यूचर में वो ऐसा ना करे। But passion sometimes would prevail nor could to night's gay feast restrain. तो इस लाइन का मतलब मैंने आपको बताया ही है कि ऐसी तूफानी रात में बारिश में Porphirya अपने लवर के पास मिलने के लिए आई है। A sudden thought of one so pale for love of her and all in vain. तो वो बताता है कि एक सेकंड के लिए एक थॉट उनके माइंड में आता है कि शायद उनके मतलब जो Porphirya के लवर है उसके माइंड में आता है कि शायद उनका ये जो लव है या उनका ये जो रिलेशनशिप है ये पूरी तरह से वेन है, यानी कि पूरी तरह से बेकार है। So she was come through wind and rain. तो वो इतनी तूफानी रात में हवाओं से, तूफानों से, बारिश से लड़ती हुई Porphirya अपने लवर के पास उससे मिलने के लिए आई। Be sure I looked up at her eyes happy and proud, at last I knew Porphyria worshipped me surprise. अब पोएट यहाँ पे कहता है कि अब जो स्पीकर है वो Porphirya की आंखों की तरफ देखता है, आंखों में उसको हैप्पी और प्राउड दिखाई देता है। Porphirya की आंखों में हैप्पी और प्राउडनेस कौन देखता है? उसका अननेम्ड लवर। और वो ये जानता भी है कि भले ही Porphirya बहुत अमीर है, वो पोएट उसका जो लवर है वो गरीब है, लेकिन फिर भी Porphirya उसको दिल से प्यार करती है और उसके लिए प्रे भी करती है, उसको बहुत मानती है। मेड माय हार्ट स्वेल, ये देख करके उसका दिल खुशी से भर जाता है। And still it grew.
While I debated what to do. और ये बढ़ता ही जाता है खुशी से, क्योंकि अब जो पोएट है वो एक कश्मकश में होता है, वो खुद से ही बात करता रहता है, अब उसके अंदर ही एक डिबेट चल रही होती है। इस लाइन में जो फिगर्स ऑफ स्पीच है वो एलिट्रेशन है। That moment she was mine, mine, fair, perfectly pure and good. उस समय Porphirya सिर्फ मेरी थी, सिर्फ और सिर्फ मेरी, pure and good. I found a thing to do and all her hair. तब उसके लवर के माइंड में एक थॉट आता है। थॉट आत, क्या आता है, वो उसके बालों के साथ अब क्या करता है। In one long yellow string I wound three times his little throat around. वो उसके बालों को हल्का सा पकड़ता है, उनकी घुमा करके एक लट बनाता है, ल-, जैसे रस्सी होती है ना, इस तरह से एक लॉक बना लेता है, एक लट बना लेता है। In one long yellow string I bound, उसके जो येलो हेयर है उनसे एक स्ट्रिंग बनाता है और तीन बार उसके गले के चारों तरफ घुमा देता है। एंड स्ट्रैंगल्ड हर, और उसका गला दबा देता है। No, no pain felt she, Porphyria कोई भी दर्द महसूस नहीं करती है। I am quite sure she felt no pain, मुझे पूरा यकीन है कि Porphirya को ज़रा सा भी दर्द नहीं हुआ होगा। इस लाइन में भी एलिट्रेशन आया हुआ है, एस एस रिपीटिंग साउंड है। As a shut bird that holds a bee, I wearily opened her lids again, laughed the blue eyes without a stain. In lines में एज आया हुआ है तो यहाँ पे फिगर्स ऑफ स्पीच सिमिली है और यहाँ पे एलिट्रेशन का भी यूज हुआ है because S S इनका रिपीटिंग साउंड हो रहा है। तो अब यहाँ पे जो उसका लवर है Porphirya का, वो कहता है कि जैसे एक बंद कली में मधुमक्खी कैद होती है, बिल्कुल उसी की तरह उसकी आईज लग रही थी, Porphirya की आईज लग रही थी, और उसने बड़ी सावधानी से, सावधानी के साथ उसकी आंखों को खोला और उसकी नीली आंखों को देख करके बहुत ही बेशर्मी के साथ उसकी आंखों पर हंसने लगा। And I untightened next the tress about her neck, her cheek once more blushed bright beneath my burning kiss. उसके बाद पोएट कहता है कि उसने क्या किया, उसने जो Porphirya के गले के चारों तरफ उसने उसके बालों को रस्सी बना करके रस्सी की तरह लपेटा था, उसने उनको निकाला उसकी गर्दन में से बाहर, और फिर वो ब्लश करते हुए, मतलब कि जो Porphirya के चिक्स थे उन पे हल्की सी लाली थी, वो उस ब्लश को देखने लगा। And he kiss the Porphyria. I propped her head up as before, only this time my shoulder bore.
He had which drops upon it still. इसके इतना करने के बाद उसके लवर ने क्या किया, उसको अपने शोल्डर से सहारा दे करके Porphirya की अब जो डेड बॉडी है उसको सीधा किया और उसकी डेड बॉडी को थोड़ा संभाला। The smiling rosy little head so glad it has its utmost will. यहाँ पे जो फिगर्स ऑफ स्पीच यूज हुआ है वो सिंडिकी है, आप अपना नोट कर लीजिएगा। That all it scorned at once it's fled. तो पोएट कहता है कि Porphirya की जो भी जितनी भी विशेष थी वो खुशी खुशी अब पूरी हो गई है और जितनी भी बुरी चीज़ें थी, परेशान करने वाली चीज़ें थी Porphirya के लिए, वो सब उससे दूर हो गई है। ऐसा ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि मैंने आपको बिगनिंग में ही बताया था इसमें Porphirya का एक मैड लवर है, क्योंकि उसका लवर जो है मैड है, इसलिए वो सब ये ऐसा सब कह रहा है। And I its love am gained instead Porphyria's love, she guessed not how her darling one wish would be heard. अब वो ब-, बताता है, उसका लवर ये कहता है कि Porphirya ने कभी सोचा भी नहीं होगा। पहले इस लाइन का मतलब देखिए, and I its love am gained instead. वो कहता है कि अब मुझे हमेशा हमेशा के लिए Porphirya का लव मिल गया, अब वो उससे कहीं दूर नहीं जाएगी। Porphirya का लव उसको मिल चुका है और Porphirya ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उसकी मेरे साथ रहने की ये इच्छा इस तरीके से पूरी होगी। यहाँ पे एलिट्रेशन का यूज हुआ है। And thus we sit together now and all night long we have not stirred and yet God has not said a word. Poet कहता है अब यहाँ पर कि अब पूरी रात हम दोनों साथ में बैठे रहे, पूरी ना, पूरी रात हम साथ में बैठे रहे और किसी ने हमें नहीं टोका, किसी ने हमें परेशान नहीं किया। And yet God has not said a word, यहाँ तक कि भगवान ने भी एक भी शब्द नहीं कहा, उसने भी हमें एक बार भी नहीं टोका। So this was the explanation of Porphyria's Lover. I hope आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी।